नमुश्क्र फ्रेंज, विल्कम टो आल्पुनस कुकिंग स्टाइल, आज हमने बनाया सेजवन फ्राइड आइस, अक्सर लोग यह रिस्टुरेंट से ओडर करके खाते हैं, पर इसा बहुत आसानी सी घर पे बनाया जा सकता हैं, ता आये देखे इसा हम कैसे बनाते हैं, मैंने एक काप लोंग ग्रेन बासमोते राइस लिया, इसे आच्छी तरा धोके 20 मिनिट के लिए हम भीगा के राखेंगे, एक बर्तन में पानी राखा गरम होने के लिए, पानी में उबाला गया, आप इसमें डालेंगे हाप टिस्पन नमोक और हाप टिस्पन तेल, इसे से मिला लेंगे, और इसे हम कूखने देंगे, ये चावल हमें 90% कूख करना है, और 20-20 में इसे कार्षिज चालाते रहेंगे, और चेक करते जाएंगे, ये चावल 90% कूख हो गया, इसे हम उतर लेंगे, और एक चान्नी से चान लेंगे, चान्नी का बाद इसका अब थरा ठांडा बनी डाल देंगे, ताकि इसका उंदर जोर स्टार्स है उन निकाल जाए, और इसके बाद इसे एक प्लेट में फेला के दखेंगे, मैंने कड़ाई में 2 टेबिल स्पून तेल डाला, तेल गरम हो गया, आप इसमें डालेंगे अद्रुक और लहसुन, ये अद्रुक लहसुन को थरा हलका से स्टे कर लेंगे, फिट डालेंगे गाजुर और बीन्स, ये भी हमें हलका से फ्राई कर लेंगे, जादे फ्राई नहीं करना, जैस्ट इसे कच्चा पन दूर हो जाए, आप इसमें डालेंगे हरी मीच्च और पत्तगोवी, और डालेंगे कैप्सिकम, और हरा प्यास के जो हाइट पोर्षन है और डाल देंगे, और डाल के थोड़ा से फ्राई कर लेंगे, ये हालका से मैंने फ्राई किया, अब देलांगा हाप टी स्पून नामा, हाप टी स्पून धुनीगा, ये डाल के श्राई करेंगे, और एक टिबिल स्पून मैंने क्याचाप डाला, एक टिबिल स्पून स्वा आप डाल देते हैं एक टेबिल स्पुन शेजवन सौस यह डाल के थोड़ा से फ्राइब करेंगे ताकि सौस थोड़ी शूख जाए और फाइनाली डालेंगे चावल इसे डाल के हालका हाथ में हम मिक्स करेंगे जीननगु को ज्यादा मीट्ची पसंद है ओथरा सेजवन सौस को दो टेबिल स्पुन डालें कोई-कोई इसमें फूट कलर भी डालते हैं लेकिन मैं ऐसे नहीं डाल लियो यह आप आपकी पसंद की हिसाब से डालें बीज-बीज में इसे काश से चला के हम मिक्स करेंगे और इस तरह टॉस्ट भी करेंगे टॉस्ट करने से क्या होता है यह चावल प्रोपर तरीका से चारो तरब मिक्स होता है और फ्राई होता है यह फ्राइडर्स बनने में जाता टाइम नहीं लगता है कोई भी से आसने से बना सकता है तो आप रेडी हो गया हमारा सेजवान फ्राइडाइज आई होप आपको मेरी ए रेसिपी पसंद आए यह रेसिपी आच्छा लगए तो मेरी चैनल को सब्सक्रेब कीजिए और बिल